हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। हम लोग kvs की आंसर की, kvs के रिजल्ट और इंटरव्यू में कितने लोगों को बुलाया जाएगा, इन सभी सवालों से यहाँ पे परेशान थे। तो देखिए यहाँ पर kvs के जो रिजल्ट और इंटरव्यू की लिस्ट है ये यहाँ पे आपकी शिफ्ट वाइज आने लगी है। शिफ्ट वाइज कहने का ये मतलब है कि पहले यहाँ पे kvs के यहाँ पे असिस्टेंट कमिश्नर के, प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल के आपके पेपर हुए थे, फिर आपका टीजीटी पोस्ट के एंड then आपके पीआरटी पोस्ट के। तो देखिए यहाँ पे रिजल्ट आना जो है ये स्टार्ट हो गया है। और जैसा कि हम सभी को पता है कि kvs का जो एग्ज़ाम था वो आपका सात फरवरी से स्टार्ट हुआ था। तो देखिए सात फरवरी को जो आपका असिस्टेंट कमिश्नर का आपका एग्ज़ाम हुआ था, इसके यहाँ पे आज इंटरव्यू लिस्ट जो है ये अपलोड कर दी गई है। और इसमें कितने गुना लोगों को बुलाया गया और आप लोगों का रिजल्ट कब तक आएगा, तो देखिए इसमें आपकी जो लिस्ट है उसमें 173 लोगों की ये आपकी एक लिस्ट यहाँ पे आई है, जिसमें आपकी जो वैकेंसी थी वो लगभग 52 थी। तो देखिए अगर हम ऑल ओवर देखें तो कितने गुना लोगों को यहाँ पे बुलाया गया, तो यहाँ पर आपका 3.3 या 3.4 के आसपास इतने टाइम्स लोगों को यहाँ पे बुलाया गया है। अब देखिए अब आपका रिजल्ट कब आएगा और साथ ही साथ यहाँ पे यहाँ पीआरटी में या टीजीटी में कितने लोगों को बुलाया जाएगा, तो कहीं ना कहीं ये डिपेंड भी करता है कि आपकी वैकेंसीज कितनी थी। तो यहाँ पे तो नंबर ऑफ सीट्स सिर्फ 52 थी, तो देखिए इस हिसाब से यहाँ पे तीन से ज़्यादा गुना लोगों को बुलाया गया। अगर मैं यहाँ पे पीआरटी की बात करूँ तो देखिए जैसे कि मैंने कहा कि यहाँ पे सेक्शन वाइज आपकी चीज़ें होंगी। सेक्शन वाइज कैसे? सेक्शन वाइज यहाँ पे जैसे जो एग्ज़ाम पहले हुआ था उनके आपके रिजल्ट और उनकी यहाँ पे इंटरव्यू लिस्ट पहले आएगी और उसके बाद धीरे धीरे लास्ट तक आपका पीआरटी की आएगी, क्योंकि पीआरटी का एग्ज़ाम आपका लास्ट में हुआ था। अब देखिए यहाँ पे आपकी इंटरव्यू की लिस्ट आई है जिसमें 173 लोगों को कॉल आया है और इंटरव्यू कब से है? इंटरव्यू यहाँ पे 10 अप्रैल से है। तो देखिए आप लोगों का जो आपकी यहाँ पे इंटरव्यू की लिस्ट आएगी और आपकी इंटरव्यू में यहाँ पे आपका तेरह से पंद्रह दिन का आपका गैप होने वाला है, ये भी आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। इतना टाइम आपको मिल जाएगा यहाँ पे इंटरव्यू की प्रिपरेशन करने के लिए। और कितने परसेंट लोगों को यहाँ पे बुलाया जाएगा, तो देखिए अगर इतना ना सही तीन गुना लोगों को भी बुलाएं तो छः हज़ार वैकेंसी के अकॉर्डिंग पीआरटी में यहाँ पे लगभग आपके आप कह सकते हैं कि सत्रह हज़ार से अठारह हज़ार जो कैंडिडेट हैं इनको बुलाया जा सकता है, अगर यहाँ पे जो तीन गुना कैंडिडेट को यहाँ पे बुलाया जाए। अगर थोड़ा कम हम मान के चले तो यहाँ पे सोलह हज़ार से अठारह हज़ार के बीच में भी यहाँ पे कैंडिडेट को बुलाया जा सकता है। I hope जो आपका इंतज़ार था वो जल्दी अब ख़त्म होने वाला है और देखते देखते आपका यहाँ पे कुछ ना कुछ यहाँ पे kvs अपडेट दे रहा है, तो आप लोगों का रिजल्ट भी बहुत जल्दी आ जाएगा। अब जो आप परेशान थे कि हम डी ट्रिपल एस बी की तैयारी शुरू करें या ना करें, इतना वेट कर लिया तो थोड़ा और सही, अगर आप बॉर्डर लाइन में हैं तो आपको अभी रुकना चाहिए। और अगर आपके जनरल कैंडिडेट जैसे कि हंड्रेड से भी कम है तो देखिए इतना कम तो कट ऑफ जाएगा नहीं, तब आपको डी ट्रिपल एस बी की तरफ स्विच करना चाहिए। और जैसे ही अगर कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट आता है मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और आप लोगों को भी इंटरव्यू में लगभग इतना ही टाइम लगेगा, यानी कि इंटरव्यू में इतना ही टाइम मिलेगा तेरह से पंद्रह दिन का, जैसे कि अभी इनके केस में मिला है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो। आप मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पर भी जुड़ सकते हैं। इसके अलावा जैसे कि मैंने कहा जो बॉर्डर लाइन में कैंडिडेट है जिनके अभी एक सौ दस तक भी हैं वो भी अभी रुक जाइए, अभी डी ट्रिपल एस बी की वैकेंसी भी नहीं आई है, वैकेंसी आ जाए और ये सब चीज़ें क्लियर हो जाएँ तो आप उस पर स्विच कर सकते हैं। बाकी जिनके यहाँ पे बॉर्डर लाइन से काफ़ी कम मार्क्स हैं वो अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं डी ट्रिपल एस बी के। अदरवाइज़ यहाँ पे KVS में थोड़ा सा होप अभी बनाए रखें। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.